जिस चीज का सूचल मीडिया में लोग लगतार इंतजार कर रहे थे, पूछ रहे थे और सबको वाट्सप पे एक फीचर की तलाश थी जो अब आ चुकी है जिया, वाट्सप ने आखिरकार अपने सभी यूजर्स के लिए पिक्चर इन पिक्चर यानि PIP मोड फीचर जारी किया है वहीं आपको बता दें कि कम्पनी लाबे समय से PIP मोड फीचर की टेस्टिंग कर रही थी कई WhatsApp users इस पिचर का इस्तमाल WhatsApp बीटा वर्जिन के बाद धे हम से कर रहे थे इसकी मदद से आप YouTube, Facebook और Instagram में वीडियोस को WhatsApp के अंदर भी देख सकते हैं बताये जा रहा है कि बीटा वर्जिन का टेस्टिंग सफल होने के बाद अब कंपनी ने इस फिचर को WhatsApp के स्टेबल वर्जिन के लिए भी जारी कर दिया है अब आपको जल्द ही शुवेदा मिल जाएगी जिसका मतलब आप सभी Android users अपना WhatsApp अपडेट करके इस फिचर का आनंद ले सकते हैं फिलाल अब PIP mode ये नया फिचर WhatsApp के लेटिस्ट वर्जिन 2.18.380 के साथ भी Android users के लिए भी पेश करा दिया गया है आपको बताना चाहूँगा कि users अपना WhatsApp Google Play Store में जाकर अपडेट कर सकते हैं और अपडेट होने के बाद आपको ये फिचर मिलने लगेगा अपडेट के बाद आप अपने WhatsApp में YouTube, Facebook या Instagram के वीडियो लिंक के माध्यम से WhatsApp में ही देख सकेंगे अब आपको उस वीडियो को देखने के लिए WhatsApp को छोड़कर दूसरे प्लेटफॉर्म पचाने की जरुत नहीं होगे इतना ही नहीं अब आप इसके अलावा वीडियो देखने के दौरान WhatsApp में चैट भी कर सकेंगे वीडियो पॉप अप विंडो में जारी रहेगा तो ये कही न कहीं नया फीचर वीडियो देखने का WhatsApp जो users हैं उनके लिए फाइदे मंद है और उन्हें अच्छी सुविधा बहतर सुविधा प्रतान करने के लिए WhatsApp लगातार कोशिशें कर रहा है और सबसे बड़ी बात यह है कि सुविधाएं तो मिल लगी है लेकिन सिक्यूरिटी वढ़ना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वो काफी हद तक माइने रखता है customers के लिए जो WhatsApp यूज कर रहे हैं उन users के लिए Next 9 Tech Report